जय श्री राधे कृष्णा। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ राजस्थान की एक बहुत ही टेस्टी पारंपरिक सब्जी की रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं papad ki sabzi, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगती है, कम समय में बनके तैयार हो जाती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो सबसे पहले इसके लिए आपको चाहिए पापड़। तो यहाँ मैंने तीन पापड़ लिए हैं। आप मूंग दाल के या उड़द दाल के कोई से भी पापड़ ले सकते हैं। अब ये जो पापड़ हैं इन्हें हमें सेकना है। तो गैस पर एक तवा रखें, तवे को गर्म करें, गैस का फ्लेम लो रखें और बस तवे पर पापड़ डालकर एक कपड़े की हेल्प से इस तरीके से पापड़ को दबा दबा कर सेकना है। जब पापड़ एक तरफ से सिक जाएगा तो पापड़ को पलट कर दूसरी तरफ से भी आपको सेक लेना है। इस तरीके से पापड़ बहुत अच्छे से सिक जाता है और बिल्कुल भी जलता नहीं है। तो जब आपको पापड़ खाने का मन हो ना, तब भी आप इसी तरीके से पापड़ सेक कर तैयार कीजिए, बहुत ही बढ़िया पापड़ सिकते हैं। तो ये देखिए मैंने तीनों पापड़ को सेक कर तैयार कर लिया है। अब पापड़ को कुछ सेकंड के लिए आप ठंडा होने दीजिए। उसके बाद आपको पापड़ को इस तरीके से तोड़ लेना है। तीनों ही पापड़ को आपको इस तरह तोड़कर तैयार कर लेना है। जब आपको कोई भी सब्जी ना समझ आए तो तुरंत ही पापड़ निकालिए और इस तरीके से टेस्टी papad ki sabzi तैयार कीजिए। अब यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप दही, फ्रेश दही है। इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, इसमें जा रहा है आधा चम्मच दरदरा पिसा हुआ सौंफ पाउडर, इसमें जा रहा है आधा चम्मच जीरा पाउडर। अब आपको सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही में मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और दही में भी बिल्कुल भी गांठ नहीं रहनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर हमने ये दही तैयार कर लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही का इस्तेमाल कीजिएगा। अब गैस पर रखिए कढ़ाई, इसमें आप तेल डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर लगभग टू टेबल स्पून सरसों का तेल डाल दिया है। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच आप ज़ीरा डाल दें। इसमें आप डाल दें दो से तीन पिंच हींग और अच्छे से इसे आपको भून लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है प्याज। दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक कट करके इसमें डाल दिया है और प्याज को हम मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा भूनेंगे। आप चाहें तो प्याज को पीस कर भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह जब काट कर डालते हैं तो सब्ज़ी और भी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। अब यहाँ पर प्याज को कुछ सेकंड के लिए भूनने के बाद एक चम्मच इसमें लहसुन डाल दिया है, लहसुन को घिस कर डाला है, दो हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल दिया है। अब इन्हें भी प्याज के साथ में आपको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेना है। तो प्याज जो है उसे बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। इस तरह जब प्याज का कलर हल्का चेंज हो जाएगा तब आपको इसमें ये दही डाल देना है और जब आप ये दही डालेंगे तो फ्लेम एकदम लो कर देना है और दही डालते ही तुरंत इसे आपको चलाना है और अब इसे अच्छे से आपको पकाना है। जब तक दही अच्छे से पक नहीं जाता तब तक लगातार चलाते रहें। ये देखिए ये अच्छे से पक चुका है, बहुत ही बढ़िया इसमें उबाल दिखाई दे रहा है। अगर आप दही को लगातार चलाते हुए नहीं पकाएंगे तो दही फट सकता है, इसलिए लगातार चलाते रहना बहुत ज़रूरी है।
अब जब इसमें उबाल आ जाए तो आप इसमें डाल दें आधा चम्मच नमक और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर दें। दही में उबाल आने के बाद ही नमक डालना है, अगर पहले ही नमक डाल देंगे तो दही फट सकता है। तो यहाँ पर अब आपको इसके अंदर डालना है पानी। तो पानी जो है वो आपको गर्म डालना है। तो मैंने एक कप के करीब इसमें पानी डाल दिया है और अच्छी तरह इसे मिक्स कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा पानी आपको इसमें नहीं डालना है क्योंकि ये सब्ज़ी ज़्यादा पतली अच्छी नहीं लगती है। अब आप इसे ढक दें और ढककर मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से इसे पकने दीजिए। और दो मिनट बाद ये देखिए बहुत ही बढ़िया इससे खुशबू आ रही है। तो आपको एक बार इसे बहुत अच्छे से ऐसे चला देना है और अब जो आपने पापड़ सेक कर तोड़ के रखे हुए हैं वो आपको इसके अंदर डाल देने हैं। तो सारे पापड़ हम ये डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब आप इसे ढक दें और ढककर लो फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए पकने दें। बस इससे ज़्यादा देर इसे नहीं पकाना है। दो मिनट के अंदर ही अब ये सब्ज़ी बनके पूरी तरह तैयार हो जाएगी। अब दो मिनट बाद मैंने इसे ओपन किया है और ये देखिए एकदम परफेक्ट papad ki sabzi तैयार हो रही है। ना ज़्यादा पतली है ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी है, मतलब एकदम परफेक्ट ग्रेवी के साथ बनी है। अब एक चम्मच मैंने लिया कसूरी मेथी जिसे भून कर लिया है, इसे हाथों से क्रश करके डालेंगे और साथ ही आप इसमें यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दें गरम मसाला और बस सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। अब इस सुपर टेस्टी राजस्थान की प्रसिद्ध papad ki sabzi को आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए। ट्रेडिशनली इसी तरीके से ये papad ki sabzi बनाई जाती है जो खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। इसे पूरी, पराठे, चपाती, राइस, नान किसी के भी साथ आप एंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आपको आज की ये papad ki sabzi पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।